Jai Hind दोस्तों, आप सभी Ex Servicemen का आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी, यानी कि रेलवे में दोस्तों जो NTPC की ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट पोस्ट की जो भर्ती निकली है उसके बारे में ये वीडियो है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो भर्ती है वो उसके ऑनलाइन जो एप्लीकेशंस हैं वो दो भागों में आपसे लिए जाएंगे। तो अगर आप दोस्तों ग्रेजुएट पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके जो online examination sorry online applications हैं वो 14 सितंबर से 13 अक्टूबर 2024 के बीच में आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो ग्रेजुएट पोस्ट के लिए दोस्तों कौन-कौन सी पोस्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले है दोस्तों chief commercial cum ticket supervisor. ठीक है, तो इसका दोस्तों जो पे लेवल है वो 6 है। इनिशियल पे होगी आपकी, यानी कि बेसिक पे 35,400 से स्टार्ट होगी। मेडिकल स्टैंडर्ड बी टू होगा। एज एज ऑन एक एक दो हज़ार पच्चीस, अठारह से छत्तीस साल के बीच में होना आपकी एज जरूरी है। और टोटल जो वैकेंसीज हैं वो हैं दोस्तों 1736। नेक्स्ट आता है दोस्तों स्टेशन मास्टर। तो अगर आप स्टेशन मास्टर की पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका पे लेवल 6 होगा। पे इनिशियल पे यानी कि जो आपकी बेसिक पे होगी 35,400 होगी और मेडिकल स्टैंडर्ड होगा दोस्तों आपका ए टू। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है वो 18 से 36 होगी और टोटल जो वैकेंसीज हैं स्टेशन मास्टर की वो हैं दोस्तों 994। अब आता है दोस्तों गुड्स ट्रेन मैनेजर। आपने देखा होगा कि ट्रेन में सबसे लास्ट में जो एक बंदा खड़ा रहता है रेलवे का सफ़ेद ड्रेस पहन के, उसको हम कहते हैं ट्रेन मैनेजर। तो इसका जो पे लेवल है वो है 5, 29,200 इसकी बेसिक पे स्टार्ट होगी। इसका भी दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू होगा और एज जो है 18 से 36 साल होगी और इसकी जो टोटल वैकेंसीज हैं वो हैं 3144। नेक्स्ट आता है दोस्तों junior accountant assistant cum typist. ठीक है, तो इसका जो पे लेवल है 5 है, 29,200 से आपकी बेसिक पे स्टार्ट होगी। मेडिकल स्टैंडर्ड सी टू है, 18 से 36 एज होगी और 1507 इसकी जो है वो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर निकली हैं। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसका पे लेवल दोस्तों 5 होगा, 29,200 इसकी बेसिक पे स्टार्ट होगी। मेडिकल स्टैंडर्ड है दोस्तों सी टू और एज जो है वो 18 से 36 साल के बीच में होनी जरूरी है अगर आप इस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं तो। और दोस्तों इसकी जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की वो हैं 732। तो इस प्रकार दोस्तों NTPC में ग्रेजुएट लेवल की जो पोस्ट हैं जिनका ऑनलाइन आवेदन 14 सितंबर 2024 से 13 अक्टूबर 2024 के बीच में आप कर सकते हैं, उसकी टोटल वैकेंसीज हैं दोस्तों 8113 वैकेंसीज। ठीक है, और ये हर पोस्ट वाइज जो वैकेंसीज की ब्रेकडाउन है वो मैं आपको बता चुका हूं। तो टोटल वैकेंसी है दोस्तों 8113। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों जो अंडर ग्रेजुएट वाली वैकेंसीज हैं वो अलग हैं, उनके बारे में हम आपसे बाद में डिस्कस करेंगे। चलिए, अब आगे दोस्तों हमारा important dates for C E N six, यानी कि अंडर ग्रेजुएट जो पोस्ट हैं उसमें कौन-कौन सी पोस्ट हैं उनके बारे में अब हम डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों अंडर ग्रेजुएट की जो पोस्ट है उसकी एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे 21 सितंबर 2024 से, जो कि ओपन रहेंगी 20 अक्टूबर 2024 के बीच तक। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज की जो है हम बात कर लेते हैं दोस्तों। कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क, तो यहाँ पर दोस्तों जो इसका पे लेवल होगा 3 होगा और इनिशियल पे होगी इसकी 21,700, मेडिकल स्टैंडर्ड बी टू और एज जो है वो 18 से 33 साल होना जरूरी है। अगर आप 18 से 33 साल के बीच के हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। Total vacancies in all RRBs railway recruitment board की 2022 हैं, ठीक है। तो कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क की जो वैकेंसीज हैं 2022 हैं। उसके बाद दोस्तों आता है accountants sorry accounts clerks cum typist. तो अगर आप दोस्तों अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं, इसका पे लेवल आपका 2 होगा दोस्तों और 19,900 से आपकी बेसिक पे स्टार्ट होगी। 18 से 33 आपकी एज है और 361 यहाँ पर जो है वो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की जो वैकेंसीज हैं दोस्तों वो 19, उसका पे लेवल 2 होगा, 19,900 से इसकी बेसिक पे स्टार्ट होगी और 18 से 33 साल आपकी एज है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 990। ट्रेन क्लर्क, जिसके लिए हम दोस्तों टीसीबी बोलते हैं, तो ट्रेन क्लर्क की जो वैकेंसीज हैं वो हैं दोस्तों ओनली 72। तो इस प्रकार दोस्तों जो नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी कि रेलवे में अंडर ग्रेजुएट की जो NTPC की वैकेंसीज हैं वो हैं दोस्तों 3445, ठीक है। तो 3445 वैकेंसीज तो दोस्तों आपकी ये हो गई जो कि अंडर ग्रेजुएट लेवल की हैं, और उसके बाद में दोस्तों आपकी 8113 वैकेंसीज हैं ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट की। तो यहाँ पर दोस्तों कुल मिला के आपकी 11000 से ऊपर वैकेंसीज जो है वो रेलवे में निकाली गई हैं, ठीक है। चलिए Ex Servicemen के लिए जो भी एज रिलैक्सेशन मिलता है दोस्तों, जनरल के लिए जैसे आपको पता है कि 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है तो वो आपको मिलेगा। और आप अगर ग्रेजुएट हैं या फिर अंडर ग्रेजुएट हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएट पोस्ट के लिए, क्योंकि दोस्तों ये नॉन टेक्निकल है और जो है वो भारत सरकार का रूल है कि जो भी आर्मी एयरफोर्स नेवी से रिटायर होगा उसके लिए जो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट दिया जाता है वो नॉन टेक्निकल पोस्ट में जो है वो ग्रेजुएशन लेवल की भर्ती कोई भी Ex Servicemen उससे देख सकता है, ठीक है। आप देख सकते हैं Ex Servicemen के लिए वैकेंसी जो है वो यहाँ पर रिजर्व रखी गई हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम यहाँ पर एग्जामिनेशन फीस की। तो all candidates except ex serviceman, S C S T और personal with disability, female, transgender, इस टाइप के जो लोग हैं उनके अलावा जो भी नॉर्मल कैंडिडेट्स बचे दोस्तों उनकी जो एग्जामिनेशन फीस होगी, एप्लीकेशन फीस पाँच सौ रुपये है। और Ex Servicemen अगर आप हैं तो आपकी जो फीस है दोस्तों दो सौ पचास रुपये है। वो भी आपकी जैसे ही आप सीबीटी में अपीयर होंगे आपकी रिफंड हो जाएगी, केवल आपसे जो बैंक के चार्जेस हैं दस से बारह रुपये वो ही काटे जाएंगे, ठीक है।
तो आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर दोस्तों जो है वो आप इसमें अप्लाई एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें कौन-कौन सी आर आर बीज जो है वो पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो आप देख सकते हैं अहमदाबाद, अजमेर, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, उसके बाद में ये पूरी की पूरी आर आर बीज हैं जो जिसमें ये भर्ती निकली हुई हैं। मतलब अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो इन्हीं RRB जोन्स में आपकी जो है वो पोस्टिंग होनी है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर video pasand aye तो video को like और हमारे channel को सभी Ex Servicemen जो है वो subscribe कर लें, क्योंकि मैं केवल Ex Servicemen के लिए ही दोस्तों भर्ती की Notification लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।